एक तरफ है मेगलाड़न सार्ख जो अब तक ही सबसे खतरनाक और विशाल का है सार्ख है और दूसरी वो लिबियाटर इस्परमवेल है तो दोस्तों क्या होगा जब दो समुद्री महादानाव आपस में बीड़ेंगे आला कि यह दोनों पर जाती है इस दर्थी से बिलुफ्ट हो चुकी है इसलिए इनका आमना सामना पॉसिबल नहीं है लेकिन विज्ञानिकों के कहना है कि यह दोनों पर जाती इस दर्थी पर एक ही समय पर मौजूद थे इसलिए इनका कभी ना कभी तो आमना सामना हुआ ही ह वैसे तो दोनों का आकार लगभख बराबर ही था लेकिन मेगलाडन के जबड़े 3 मीटर के ते जिसमें 5 रों में 7 इंच के 250 बात मौझूद थे वहीं लिवियाटन के जबड़े भले मेगलाडन से चोटे थे लोकिन लिवियाटन की दाथ मेगलाडन के दाथ से दुगने थे यानि 14 इंच के थे और लिवियाटन काफी इंटेलजेंट थी इसलिए अगर मेगलाडन का इसे अराना है तो लिवियाटन के पूझ काट कर अलग करना होगा ताकि लिवियाटन पानी के बाहर सांस लेने ना आ जा पाए तो कि लिवियाटन एक मेमल थी जिसे सांस लेने के यह पानी के उपर आना पड़ता था अगर मेगलाड़न ऐसा नहीं कर पाई नहीं तो लिवियाटन अपने लंबे नुकिले दातों से हमला कर देगी जिससे मेगलाड़न की मौत पक्की है वैसे इन दोनों में से आपका फेवरेट कौन है